किसी चैप्टर ने आपको ढंग से मजबूर कर ही लिया है, क्या आज उसमें मजबूरी महसूस करते हो, मजबूती महसूस करते हो? आप कहते हो प्रॉफिट एंड लॉस आ जाए भाई साहब गर्दा उठा दूंगा। क्यों? क्योंकि वो जितना मजबूर करना था कर चुका है। याद रखिएगा बेटा, बगैर मंथन के अमृत नहीं मिलता। समुद्र को मजबूर किया है, तुम्हारा दिमाग समुद्र है और परिस्थितियां वो चक्की जो जब हिलाती हैं तो आपके अंदर का बेस्ट निकालती हैं, आपके अंदर का बेस्ट निकालती हैं। आप कहते हैं कि आवश्यकता आविष्कार की जननी है, बकवास है ये, बकवास है ये। आवश्यकता आविष्कार की जननी है ना, ऐसा कुछ नहीं होता है। वो परिस्थिति, वो परिस्थिति जिसमें वो आवश्यकता महसूस हुई, उससे सारे आविष्कार होते हैं। वो परिस्थिति जिसमें वो आवश्यकता महसूस हुई, आप कहीं जा रहे थे और किसी ने बड़ी बदतमीजी से आपसे बात की, ये वो परिस्थिति है जो अधिकारी बनने की आवश्यकता महसूस कराएगी। आपकी कभी हुई बेइज्जती आपको अधिकारी बना सकती है, मानते कि नहीं मानते? उस परिस्थिति में आपके अंदर का महामानव जागता है कि ये जीवन नहीं हो सकता, जिसका जो दिल आया वो बोल दिया, ये जीवन नहीं है, ये तो मौत है, ये जीवन नहीं है। कहते आवश्यकता आविष्कार की जननी, ऐसा नहीं है बेटा ना। परिस्थिति कौन सी थी? पैर में कांटा धसा। जब हम आदिवासी जंगल में रहते थे, कांटा धसा, ये वो परिस्थिति है जिसने जूते की आवश्यकता महसूस कराई होगी, तब जूते का आविष्कार हुआ। आवश्यकता आविष्कार की जननी नहीं है बेटा। जिंदगी में जो परिस्थितियां बन रही हैं आपके इस वक्त, ईश्वर चाहता है कि आप आविष्कार करो। बस भागना मत, भागना मत। ये मानना सक्सेस रेशो दो ही परसेंट है, अट्ठानवे बार मच्छर हाथ नहीं आया, कोई बात नहीं, नहीं आया। अगर बच्चे तो आप रहे हैं, सोचो अगर मेरा बेटा मुझसे बहुत महंगा खिलौना मांग रहा है, मान लो खिलौने की कीमत है दस हजार रुपए, बहुत छोटा है, तीन साल का, आरव जितनी ही उम्र है उसकी, राइट। सो अगर वो दस हजार का खिलौना मुझसे मांगता है, क्या मैं भिड़ते ही दिला दूंगा क्या? यस और नो? नहीं दिलाऊंगा ना, मुझे पता है तोड़ेगा ये। समझना इस बात को। बहुत महंगा खिलौना, आपने भी ईश्वर से बहुत महंगा खिलौना मांग रहा है, क्या अधिकारी मांग रहे हो? नॉर्मल जिंदगी जी लो, खेत में कस्सी चला लो, कोई दिक्कत नहीं, चलाओ, रेडी लगा लो, कोई दिक्कत नहीं, आज ही मिल जाएगी आपको, आज ही मिल जाएगी, कुछ करना ही नहीं पड़ेगा। छोटी सी दुकान खोल लो अपने नुक्कड़ पर, आज ही मिल जाएगी, कोई दिक्कत नहीं। कॉल सेंटर में नौकरी कर लो, चलो मैं दिला देता हूं, आज ही मिल जाएगी।
कहीं प्राइवेट सेक्टर में चले जाओ, दस बारह हजार में अपनी जिंदगी गंवा दो, आज ही मिल जाएगी। महंगा खिलौना मांग रहे हो, अधिकारी बनना है भैया, समाज में रुतबा चाहिए, पद प्रतिष्ठा, मान सम्मान, इज्जत चाहिए। महंगा खिलौना मांग रहे हो तो उसकी कीमत है। क्या होगा? पापा दिला दो, मैंने कहा नहीं बेटा ना, तू तोड़ देगा, दिला दो, तोड़ देगा, दिला दो ना, तो झापड़ भाग। फिर भी रो रो के दिला दो, अब तो दिला दो, दो झापड़ और अब तो मार लिया, अब तो दिला दो। क्या वो जिद छोड़ रहा है क्या? सफलता पाने का एक ही सूत्र है, मेरे साथ सारे बोलेंगे, बोले स्टे there.
Stay there.
दम नहीं है भैया ना, मजा नहीं आया।
Stay there.
शाबाश, बोलो stay there, Stay there ना।
Stay there. Stay there.
इतने लोगों की कितनी आवाज होती है क्या? Stay there, stay there, stay there and stay there. बेटा वहीं पे रहो, भागना नहीं है। झापड़ मारा, दिला दो, फिर झापड़ मारा, अब नहीं, अब तो दिला दो, अब झापड़ मारा, लास्ट में होगा क्या? मान लो उसने खाना दो दिन नहीं खाया, होगा क्या? मेरे अंदर का बिजनेसमैन मजबूत है या बाप? बाप मजबूत है। कहते रोटी खा ले मेरे बाप, ले पकड़ खिलौना। ऐसे ही जब आप सरकारी नौकरी के लिए चलते हो, आप अधिकारी बनने के लिए चलते हो, आप अपने सपने साकार करने के लिए चलते हो, तो जब आप अप्लाई करते हो पहली बार, ठीक है, और आप फेल होते हो, तो वो क्या है? झापड़। आप कहते झापड़ मार रहा है, चल भाग, किसी और का बाप होगा, मेरा नहीं हो सकता, चले। आप कहते मैं अप्लाई नहीं करूंगा, क्या करें फिर? किसका नुकसान किया? Stay there, stay there, stay there, apply, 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 apply and apply. दिमाग तो ऑप्शन फेंकेगा, क्विट कर ले। क्यों कर लो क्विट भैया, क्यों कर लो क्विट? परसों पढ़ा रहा था तो एक बच्चे ने क्वेश्चन किया, सर तीन साल हो गए मेहनत करते हुए, अब छोड़ने का मन करता है। मैंने कहा जिस भी फील्ड में जाएगा तो नए खिलाड़ी की तरह स्टार्ट करेगा, वहां पे धुरंधर होंगे। ऑलरेडी तीन साल तो धुरंधर हो चुका है, थोड़ा और स्टे there. पहला देश था आपका जो अंग्रेजों के जुल्म से मुक्त हो पाया, पहला देश था, था कि नहीं था? एक ही सूत्र था, because आप अपनी मांग पर टिके रहे, you stayed there. Gandhi ji गए, भैया आजादी दे दो, कहते पकड़ रहे इसको, पकड़ गए इस नंगे फकीर को, लठ मारो इसको, जेल में डाल दो, दे लठ दे लठ पिटा, ठीक है, कहते अब छोड़ दो। दो दिन बाद फिर पहुंच गए, पीट लिया था भाई साहब, अब तो दे दो। अरे पकड़ो इसको, बंद करो, जेल में डाल दो, ये जी आजादी मांग रहा है, भाई साहब अब तो दे दो, अब तो दे दो, अरे अब तो हमारे पास कुछ नहीं बचा, अब तो दे दो, अब तो दे दो। अल्टीमेटली क्या हुआ? उस स्टे there से क्या हुआ? आपको आजादी मिली कि नहीं मिली? ऐसे ही आपके दुख से, दर्द से, पीड़ा से, तनाव से, नर्वसनेस से सबसे मुक्ति मिल जाएगी, बशर्ते you
Stay there.
भागना मत, भागना मत, जागना करो। मजबूर खूब अपने आप को, खूब मजबूर करो, खूब व्यायाम करो बेटे। स्वामी विवेकानंद के शब्द, this world is a gymnasium.
ये संसार एक व्यायामशाला है। And the soul comes in it to strengthen itself. आत्मा इस संसार में आती है अपने आप को आपके हिसाब से मजबूर करने के लिए, क्योंकि कुछ के तो चेहरे पे ही मजबूरी दिख रही है, तेरा कुछ नहीं होना बेटा, तुझे अपने ऊपर ही डाउट है, राइट। और कुछ के इक्का दुक्का की बात कर रहा हूं बेटा, बाकी सबका चेहरा चमक रहा है। So soul comes in it, this whole world is a big gymnasium बेटा, and soul comes to it to strengthen itself. खूब व्यायाम करो, खूब फलो फूलो, खूब नाम करो, खूब पद प्रतिष्ठा, मान सम्मान, इज्जत, रुतबा, दौलत, शोहरत कमाओ, पर उसकी जो कीमत है वो चुकाने से पीछे मत हटो, क्योंकि हर महंगी चीज की एक कीमत तो जरूर है बेटा, एक कीमत तो जरूर है। जब लोग एंटरटेनमेंट कर रहे होंगे, आप एनरिचमेंट कर रहे होंगे, राइट। याद रखिएगा, कुछ लोग कहते हैं भैया बड़ा मजा आया, मजा तो याद रखिएगा बेटा एक सुअर को भी आता है कीचड़ में लेटने में। ये बात याद रखना, याद रखना। जीवन मिला है अपने आप को स्ट्रेंथन करने के लिए बेटा। एंटरटेनमेंट, छोटी सी बात हमारे वेदों की कि जब भी मनोरंजन करते हो तो आप अपने आप से और अपने अंदर की बेस्ट ताकत से दूर रहते हो, और जब मन भंजन करते हो तो आप अपने आप को जानते हो। मन भंजन यानी कि मन को भंजित कर दिया, मन को भंजित कर दिया। आपने कभी सुना है वर्ड कि भैया भगवान को प्रसन्न करना हो तो भजन करना पड़ता है? सुना है कि नहीं सुना? भजन, भजन शब्द सुना आपने? भजन, भजन, भजन का मतलब होता है बेटा दो शब्दों से बना है। भज माने भागना, न मतलब बंद। जब भागना बंद हो जाए वही भजन है। हनुमान में और बंदर में क्या फर्क है? हनुमान का खोपड़ा टिकता नहीं, बंदर का खोपड़ा टिकता नहीं, और हनुमान का डोलता नहीं। हनुमान जी हमेशा भजन में हैं। भज मतलब भागना, न मतलब बंद। हाय रे उसका सिलेक्शन होगा, मेरा रह गया, भजन हो ही नहीं रहा, तो भगवान प्रसन्न हो गए नहीं। हाय मेरा क्या होगा, भजन हो ही नहीं रहा, तो रिजल्ट पे फोकस कर रहा है, वर्तमान में तो है ही नहीं। भजन करो बेटा। भजन मतलब मन का भागना बंद करके अपने अंदर स्वस्थ होना। स्वस्थ का मतलब समझते हो? स्वस्थ, स्व मतलब स्वयं, स्थ मतलब स्थापित, स्वयं में स्थापित वो स्वस्थ होता है। और जो स्वयं में स्थापित नहीं है वो अस्वस्थ है। अस्वस्थ, स्व मतलब स्वयं और स्थ मतलब स्थापित। इस बात को समझना, जब आप डरे हुए होते हो, जब आप चिंतित होते हो, जब आप घबराए हुए होते हो, क्या अपने शरीर में टिकते हो या खोपड़ा उबल रहा है बाहर के लिए?
हाय मेरा क्या होगा, हाय होगा नहीं होगा। आप स्वस्थ हैं या अस्वस्थ हैं? बेटा जो जो स्वस्थ है, स्वस्थ मतलब स्वयं स्थापित। जब आप शिक्षा ले रहे हो पूरा स्वस्थ तरीके से शिक्षा लो। लाइब्रेरी में बैठे हो पूरे स्वस्थ रहो, यानी कि स्वयं में स्थापित रहो। परिस्थितियां आती रहेंगी, जाती रहेंगी, आती रहेंगी, जाती रहेंगी, क्योंकि ये परिस्थितियां बहुत जरूरी हैं, मुझे मजबूर करने के लिए नहीं, मजबूत करने के लिए। स्वस्थ रहो, क्योंकि क्योंकि उसी उसी स्वस्थ विचार से आपके स्वस्थ कर्म जन्म लेंगे और उसी स्वस्थ कर्म से आपकी स्वस्थ आदतें, और उन्हीं स्वस्थ आदतों से आपका स्वस्थ व्यक्तित्व, और उसी स्वस्थ व्यक्तित्व से बड़ा स्वस्थ चरित्र, और उसी स्वस्थ चरित्र से एक बड़े स्वस्थ भाग्य का निर्माण होगा। और जब आपका भाग्य स्वस्थ होगा तो देश का भाग्य स्वस्थ होगा कि नहीं होगा? इस बात को समझना बेटा। बोलने को मैं लगातार बोलता चला जाऊंगा, क्योंकि कभी आपकी सीट पर होता था तो सुनने पर बल बड़ा जबरदस्त था, सुनने पर बल बड़ा जबरदस्त था। मैंने कहा बेटा, मैंने कहा खूब इकट्ठा करो, रिसने दो, बहो मत। बहोगे तो ऊपर की उपजाऊ मिट्टी बह के कहीं और चली जाएगी। जिंदगी में बहाव की डिमांड नहीं, रिसाव की डिमांड हो। आप देख रहे हैं आजकल हमारी धरती का जो जल स्तर है वो नीचे जाता जा रहा है, वाटर लेवल नीचे जा रहा है। हमारे खेतों की जो ट्यूबवेल है पानी छोड़ देती है। कारण क्या है? कारण यह है बेटा कि आज बहाव होता है, रिसाव नहीं। पहले याद है जब हम छोटे थे तो बारिश होने लगी भाई साहब, तो बारह बारह चौदह चौदह पंद्रह पंद्रह दिन सूरज ही नहीं निकलते थे, सूर्य देवता बारह बारह चौदह दिन दिखाई नहीं देते थे, और हल्की हल्की बारिश हल्की हल्की बारिश चलती रहती थी। इसमें रिसाव होता था, और जब रिसाव होता था तो वाटर लेवल ऑटोमेटिकली ऊपर। आपने देखा पानी इतना रिचार्ज हो गया कि धरती पानी फेंक रही है। आज वो सीन नहीं दिखाई देता खेतों में, क्योंकि आज बहाव है। जितनी बारिश होनी है दो घंटे में हो गई, धड़ाम। ये एंटरटेनमेंट, ये है एंटरटेनमेंट, ये संघर्ष नहीं है। आपने तीन घंटे में अपने आप को इतना मनोरंजित कर लिया, आप कहते मजा आ गया। ये सजा है, तीन घंटे जिंदगी के माइनस हो गए तेरे। तूने बहाव को प्रायोरिटी दी है, रिसाव को नहीं। काश के ज्ञान थोड़ा थोड़ा रिश्ता, थोड़ा थोड़ा रिश्ता, थोड़ा थोड़ा रिश्ता, तो वाटर लेवल बना रहता तेरा। तेरे अंदर के जो सदमूल्य है, सदजीवन को प्रेरित करने वाले, वो बने रहते। याद रखिएगा बेटा, जिंदगी बैलेंस का नाम है। जरा सी बिगड़ी नहीं कि गड़बड़ हो जाएगी।
अपनी गाड़ी को अपनी गाड़ी को हल्का रखो, हल्का। और हल्का कब होगा? बार बार तो श्री कृष्ण कहते रहे कर्म करो फल की चिंता मत करो, पर आप तुरंत कहते हो हाय मेरा क्या होगा, हाय होगा या नहीं होगा, अरे पढ़ लेना। ये तो वही बात है, सेंचुरी कब लगेगी, सेंचुरी, अरे क्रिकेट सीख लेना ढंग से कि शॉट्स कैसे लगते हैं, सेंचुरी कब लगेगी इस पे से कांटा मार दे। क्या पक्का पता है कि कल मैं आपसे मिल, मिल पाऊंगा या नहीं मिल पाऊंगा, या आप मुझसे मिल पाओगे नहीं मिल पाओगे? बिल्कुल नहीं। एक सांस गई है, क्या पक्का पता है कि आ जाएंगे? कलाम साहब ऐसे ही थे, कलाम साहब ऐसे ही लेक्चर दे रहे थे ऑडिटोरियम में, खड़े खड़े गिरे कि नहीं गिरे? ऐसे ही है जीवन, ऐसा ही है जीवन। एक क्षण मिला है, इसको पूरा जियो और सकारात्मक जियो बेटा। वही सबसे बड़ी सीख और वही सबसे बड़ी पूजा और वही सबसे बड़ा अचीवमेंट होगा। ज्यादा समय ना लेते हुए कुछ चंद लाइंस के साथ समापन करना चाहूंगा। और कभी हार नहीं मानना बेटा, कभी जिंदगी में हार नहीं मानना। कभी शिकायत आए मन में तो उस शिकायत को अहोभाव से कन्वर्ट कर दो। जिंदगी का एक मूल मंत्र सीख के जाओ, बोलो फ्रॉम फ्रॉम कंप्लेन, बोलो बोलो from complain to thanksgiving, right?
From complaint, from complaint to
From complain to creativity. यानी कि जब आप फेल हो गए तो दिमाग में शिकायत मत लाओ। अगले दिन आपको लाइब्रेरी में होना चाहिए अपनी किताब के साथ। अर्जुन का प्यारा बेटा अभिमन्यु मार दिया गया, खूब रोया, सारी रात रोया। अगले दिन गांडीव के साथ कहां था? कुरुक्षेत्र के मैदान में। आओ भाई, कर्म प्रधान है बेटा जीवन। इतना समय नहीं है कि मैं फेल हो गया तो अब मैं एक हफ्ता मेरा पढ़ाई में मन ही नहीं लग रहा ना, इतना फालतू नहीं है कि एक हफ्ता माइनस कर दोगे। वो एक हफ्ता किसी ने प्लस कर लिया अपने दिमाग में और आपने माइनस कर दिया। यस दो, हार नहीं माननी है। अगले दिन अपने अस्त्र शस्त्र लेकर लाइब्रेरी के अंदर बैठे। ये है जो असली खिलाड़ी है, वही वही विजेता होगा। आज नहीं कल, कल नहीं परसों, पर हम हारेंगे जीतेंगे ये संसार पर छोड़ देते हैं। हम सफलता के लिए पागल नहीं होते हैं। चलो हम विकास करते हैं। हम हर दिन मैथ में, रीजनिंग में, इंग्लिश में मुझे देखना चाहिए मैं विकास कर रहा हूं कि नहीं कर रहा हूं, मैं स्किल बढ़ा रहा हूं कि नहीं बढ़ा रहा हूं, मैं नॉलेज बढ़ा रहा हूं कि नहीं बढ़ा रहा हूं, मैं स्ट्रेंथ बढ़ा रहा हूं कि नहीं बढ़ा रहा हूं। और अगर मेरे अंदर ताकत है तो औकात नहीं एस एस सी की, औकात नहीं यू पी एस सी की, औकात नहीं सी ए पी एफ की, औकात नहीं सी डी एस की, औकात नहीं कैट मैट जेट और आइल्स और टॉफल की कि मुझे फेल कर दे।
क्योंकि मैं तो व्यायाम करके आया हूं। और व्यायाम का मतलब तो मजबूरी होता है, है कि नहीं? या मजबूती होता है? पर वो मजबूती पहले शुरू में क्या लगती है? मजबूरी। बस करो भाई, राइट। ये कान का जो आपने व्यायाम किया, आज इतने महान लोगों को सुना, ये सम्यक व्यायाम है। ये आपको वो ताकत दे देगा जो कम से कम कम से कम आपके लक्ष्य की प्राप्ति तक बुझेगा नहीं। बस याद रखना, जब जब मजबूरी आए उस र को त कर दो, कह दो कि भगवान मजबूरी नहीं मजबूती दे रहा है। वो चाहता है कि मजबूत हो जाऊं, इसीलिए शायद मजबूर कर रहा है। इन्हीं शब्दों के साथ कुछ चंद लाइनों के साथ मैं खत्म करूंगा कि आंखें जो मूंद ली इस भरी दोपहर में, तो उस आफताब का क्या दोष है। आफताब माने सूर्य। जब आप शिकायत करते हो, जब आप कंप्लेंट करते हो, तो इसका मतलब आपने आंखें मूंद ली हैं कि जीवन में आपको हर वो चीज जो जीवन यापन के लिए जरूरी थी, जब हम पैदा हुए, पैदा होने से पहले मेरे जीवन यापन का स्रोत खोल दिया गया था। जब मुझे कुछ नहीं पता तो मेरी मां के पास दूध था मुझे पिलाने के लिए। प्रकृति तो इतना जानती है, आप खाक जानते हो, वो इतना जानती है, वो कर लेगी। आपके हाथ में काम है, वो मस्ती से करो बेटा। उस काम में एक मस्ती होनी चाहिए, चेहरे पर टॉर्चर नहीं, राइट। मेरे साथ बोलेंगे, बोले don't be don't be result oriented, try to be process oriented.
Don't be don't be result oriented. Try to be process.
जिंदगी में कभी रिजल्ट ओरिएंटेड मत बनना बेटा, हमेशा प्रोसेस ओरिएंटेड होना। अगर प्रक्रिया को ढंग से समझ लिया तो रिजल्ट आएगा ही आएगा। दिक्कत कहीं ना कहीं मुझे प्रोसेस समझने में आ रही है। मैं क्रिकेट का कवर ड्राइव का प्रोसेस नहीं समझ पा रहा, मैं नहीं समझ पा रहा कि कौन सा शॉट कैसे लगता है, मुझे नहीं पता कौन सा फ्लिक कैसे लगता है, शायद मैं प्रोसेस नहीं समझ पा रहा, इसीलिए मेरी सेंचुरी नहीं लग रही है। Agree not agree? या फिर सीधा किसी को सेंचुरी लगी हो तो बता दो। प्रक्रिया तो समझनी ही पड़ेगी, राइट। तो उस प्रक्रिया को जम के समझो, दिमाग को हल्का करके समझो, और दिमाग को हल्का करने का एक ही तरीका है, don't be result oriented, try to be process oriented. मेरे आ, मेरठ में मैंने पढ़ाया है कुछ दिन, आ, दो तीन साल। वहां पर एक स्टूडेंट रहे, उन्होंने यूपी पुलिस कांस्टेबल का एग्जाम दिया, दो साल तैयारी करते हुए थे, तो पूरा विश्वास था कि भाई साहब इस बार तो मैं गर्दा उठा दूंगा, धुआं उठा दूंगा। कई बार होता है ना, व्यक्ति सोच लेता है इस बार तो गर्दा उठेगा, पता लगेगा, राइट। गिनती के कुछ इक्का दुक्का नंबर से रह गया। आया मेरे पास, सर जी जिंदगी खराब है, ये खराब है, वो खराब है, फलाना ढिम खराब है, ढिमकाना खराब है। मैंने कहा अच्छा रहे, मैंने उसको थोड़ा सा समझाया, मैंने फिर तैयारी में लगवा दिया। आज वो, ये आपने सुना अभिनंदन विंग कमांडर, वो एयरफोर्स में विंग कमांडर है बेटा आज।
और मैं उसे बोलता हूं, मैंने कहा एक बात बता, अगर तू सिपाही बन जाता तो विंग कमांडर बनता? बोले जी नहीं बनता। इसका मतलब ये नहीं कि बेटा जो मेरे भाई सिपाही बने मैं उन्हें नीचा दिखा रहा हूं ना। मैंने कहा पड़ाव कोई सफलता नहीं होती, वो पड़ाव है। यात्रा तो अभी जारी है ना बेटा, और वो मरते दम तक रहेगी, प्रोग्रेस मरते दम तक रहेगा, राइट। तो इन्हीं लाइंस के साथ उम्मीद करूंगा कि पूरी ताकत लगाएंगे। भारत माता की जय, वंदे मातरम के नारों के साथ हम मैं अपनी वाणी को विश्राम दूंगा और अपने भाई को मौका दूंगा मंच संचालन का। भारत माता की, भारत माता की, भारत माता की, वंदे वंदे वंदे। हमेशा ध्यान रखना बेटा कि आपका हर कर्म सदगति, सद्भाव, सदकार्य, सद आदत, सद आचरण की तरफ हो। और जब मन भटके तो मान लेना कि दो में से तीन, हर दो सेकंड में जो तीन जाते हैं उन तीन की गिनती से थोड़ा अलग अगर करना हो तो थोड़ा त्याग तो जीवन में चाहिए। इन्हीं शब्दों के साथ बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thanks lot. मुझे सुनने के लिए वो आपने बहुत ध्यान से सुना, उसके लिए बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thanks.